देश में नेगेटिव होलसेल प्राइस इंडेक्स जिसको थोक महेंगाई दर कहते हैं उसका ढोल बजाया जा रहा है कि महेंगाई खतम हो गई अरे महेंगाई खतम नहीं उससे तो और ज्यादा बड़ी प्राब्लम हो गई मैं कुछ आकड़े लेके आया हूँ जो 14 जून को भारत सरकार ने जो जारी किये उसके अनुसार मई 2023 में मई 2022 की तुल्ला में थोक में जो सबजियां के दाम थे उसमें 20 प्रतिशत की गिरावट आई आलू के दाम में 18.7 प्रतिशत की गिरावट आई ओयल सीट के दाम में 15.6 है प्रतिशत की गिरावट आई जो घी है उसके दाम में 29.5 प्रतिशत की गिरावट आई क्या हमको या आपको या देश में किसी व्यक्ति को सस्ता घी सस्ता खाने का तेल सस्ती सबजी मिली और मिलेगी भी कैसे क्योंकि consumer price inflation है वो positive 3.29 परसेंट है अर्था किसान अपने खरीदता है उसी तरह crude petrol जो कि कच्चा तेल है उसमें wholesale price उसकी 27 प्रतिशत की कमी आई LPG में 24.3 प्रतिशत की कमी आई high speed diesel में 17 प्रतिशत की कमी आई तो WPI negative CPI जिसको हम retail inflation कहते हैं वो positive तो जो मुनाफ़ा है वो कौन रख रहा है या तो सरकार रख रही है कच्चे तेल के अगर हम बात करें और सबजियों की बात करें खाने का तेल या घी की बात करें तो बिचोलिये रख रहे हैं और मोदी जी एक मुख दर्शक बनेवे ब प्यूहर प्तुके तो समकार मिंद देवापा रख रहे हैं मैं K-Mall is in the heart of Kolkata's electronic, garment and lifestyle hub, Khydirpur. K-Mall, which is designed as a world-class mall, is the outcome of endless effort of our experts, combined with modern superb techniques and new-age design. Book now!